पहले कभी लिंक अपने रहे एक एक्स कापल की पेरिंग की कहानी बनी फेर ओम स्क्रीन दोनों के प्यार के एकरार का अफसाना बना गया सुर्खिया और अब हेडलाइन्स बनने जा रहा है ये जवानी है दिवानी के एक बड़े बैश से दिपिका पाड़कोन का गायब होना खबर आई है कि हाली में रंबीर दिपिका स्टार ये जवानी है दिवानी का एक बैश रखा गया फिल्म के प्रिदिूसर सिधार्द रॉई कपूर के घर पर जहां रंबीर कपूर आये फिल्म के ट्रेक्टर आयान मुखर जी ने भी दिखाई अपनी जवानी ज्वानी ते यहां और इतना ही नहीं तो आखिर दिपिका ने इस बैश को कैसे मिस्स कर दिया यहीं सूच रहे हैं आप तो इतना इशारा काफी है कि हो सकता है पार्टी में मौझूद किसी स्टार की प्रेजन से दिपिका को परिशानी हो गई हो वैसे भी पिछले दिनों नियूज आई थी कि ये जवानी है दिवानी के लिए आने वाले दिनों में रख़े गए UK के प्रमोशनल शेडूल से भी दिपिका को दूर ही रखा गया है वहीं इत्तिफाक देखें कि रंबीर की फिल्म के इस प्रमोशनल शेडियूल के दौरान कट्रीना लंडन में होंगी बस इसी वज़े से माना जा रहा है कि जहां जहां कट्रीना होंगी वहां दिपिका नहीं होंगी हैर जब तक खुद दिपिका ना बताएं कोई भी बात स्पेकुलेशन ही लगेगी पर दिपिका के दिये गए रीजन्स ही थोड़े कम वजन्दार हैं इस बैश में ना जा पाने का रीजन तो फिल्हाल दिपिका की तरफ से नहीं आया पर हाँ अपनी फिल्म के प्रमोशन के लिए यूके प्रमोशन शेडियूल में शामिल ना हो पाने के लिए रिपोर्टेडली दिपिका की तरफ से कहां गया है कि वो फिलहाल शारुखान स्टार चेन्मे एक्स्प्रेस की शूटिंग में बिजी है पर अब जब लंडन में मिलने वाली कड़ी मुंबई में होने वाले फिल्म के बैश से जुटने लगी है तो शायद दिपिका के बास से भी इसका कोई सीधा साधा जवाब मिलना मुश्किल हो गया है क्योंकि एंगल एक नहीं अनेक है यानी कहीं दिपिका रंबीर स्टार ये जवानी है दिवानी में कट्रीना कैफ के जुडने का ट्रायंगल ही तो वो वज़ नहीं जिसने दिपिका को परिशान कर गया है और सिगनल तोड़ ताड़ के कट्रीना का रंबीर से मिलने आना बन गया है दिपिका के फिल्म के प्रोमोशन को छोड़ जाड़ के दूर बैठ जाने की वज़ा है। Bureau Report, Zoom, Mumbai